Hello everyone, welcome to my channel. और इस चैनल का नाम मैंने रखा है the orchid. और लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था while loop, तो आज की इस वीडियो में हम दो प्रोग्राम्स बनाएंगे जो while loop पे बेस्ड होंगे। आज के जो दोनों प्रोग्राम्स हैं इन्हें बनाने के बाद आपको समझ आ जाएगा कि while loop में फ़र्क क्या है और फॉर लूप में फ़र्क क्या है।
Loud bass, we're moving at our pace. Yeah.
आज के जो तो हमारे दोनों प्रोग्राम्स हैं काफ़ी लॉजिकल होने वाले हैं। तो कंपाइलर पर बनाने से पहले मैं आपको यहीं पर समझा देता हूँ कि हम बनाना क्या चाहते हैं। और अब तक आप लोग सीधा कंपाइलर पर प्रोग्राम बनाते आ रहे होंगे, तो आज से आप एक हैबिट डालें कि कंपाइलर पर बनाने से पहले आप किसी नोटबुक में अपना प्रोग्राम बनाएं और कोई एग्जांपल लेके आप खुद उसे चेक करें, और अगर आपको लगे कि आपने ठीक बनाया है तब उसे कंपाइलर पर बनाएं। तो इससे क्या होगा, आपकी प्रोग्रामिंग का जो लेवल है काफ़ी अच्छा हो जाएगा। मैं खुद भी यही चीज़ फॉलो करता हूँ, तो ये मेरी तरफ से आप लोगों के लिए एक छोटी सी टिप थी। तो आज का प्रोग्राम जो हमारा पहला प्रोग्राम है वो है रिवर्स ऑफ अ नंबर निकालने का। तो मैं लिख देता हूँ रिवर्स। हम आज जो है एक रिवर्स निकालेंगे किसी नंबर का। तो सबसे पहले हम वो जो भी नंबर है उसे यूज़र से सीन करवा लेंगे। अब मान लीजिए यूज़र ने इनपुट डाला नाइन एट थ्री टू, तो हम प्रिंट कराना चाहेंगे टू थ्री एट नाइन, यानी कि जो भी यूज़र ने नंबर डाला उसका रिवर्स। अगर यूज़र ने डाला वन टू थ्री फोर, यानी कि यूज़र ने ये नंबर इनपुट किया, तो हम इस प्रिंट कराना चाहेंगे फोर थ्री टू वन। तो ये करने के लिए हमें एक बहुत ज़रूरी चीज़ जो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ वो आनी चाहिए, और जिसका नाम है मॉडुलस फंक्शन। इसको हम इसका ऑपरेटर होता है परसेंटेज। पहले मैं आपको एक छोटी सी रिवीजन करवा दूँ कि मॉडुलस फंक्शन क्या होता है। जैसे कि अगर आप लिखें टेन परसेंट टू, तो ये आपको रिमाइंडर देगा कि जब आप टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर आएगा। तो टेन तो पूरा डिवाइड हो जाता है तो आएगा ज़ीरो। अगर मैं लिखूँ टेन परसेंट थ्री तो ये आ जाएगा वन। अगर मैं लिखूँ टेन परसेंट फोर तो ये आ जाएगा टू, क्योंकि फोर टू ज़ा एट, तो टू रिमाइंडर बचेगा। और अगर जो पहला वाला नंबर है वो बड़ा है, यानी कि अगर नंबर कुछ इस तरह से है कि टेन परसेंट ट्वेंटी, तो जो हमारा पहला नंबर है सीधा सीधा हमें वही मिल जाएगा। खैर इस प्रॉपर्टी का आज हमारा यूज़ नहीं है, हमारा इस प्रॉपर्टी का यूज़ होना है। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि किसी भी नंबर का रिवर्स निकलता कैसे है। तो जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे एक नंबर ले लेता हूँ। नंबर हम मान लेते हैं टू थ्री फोर एट। तो सबसे पहले हम इसका टेन के साथ मॉड करेंगे। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे टू थ्री फोर एट हमारा नंबर है, तो हमें निकालना है रिमाइंडर जब हम इसे टेन से डिवाइड करें। तो हम इसे टेन से डिवाइड करते हैं, तो टेन टू ज़ा ट्वेंटी, फिर आएगा थर्टी फोर, तो टेन थ्री ज़ा थर्टी, फिर फोर और एट। तो आप करेंगे अब टेन फोर ज़ा फोर्टी, तो आपका जो रिमाइंडर आ जाएगा वो आ जाएगा एट। तो आप देख सकते हैं कि हमें जो मिला है वो लास्ट डिजिट मिली है। एक और कोई एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे वन फिफ्टी सेवन मान लीजिए कि हमें one fifty seven mod ten निकालना है, तो तो टेन वन ज़ा टेन फिफ्टी सेवन, फिर आप करेंगे टेन फाइव ज़ा, तो जो हमें आउटपुट मिल गया वो सेवन, तो सेवन थी हमारी लास्ट डिजिट। तो आप देख सकते हैं कि जब हम किसी भी नंबर का टेन से मॉड करते हैं तो जो भी लास्ट डिजिट होती है हमें वो मिल जाती है। तो इस केस में हमें सबसे पहले मिल जाएगा एट। तो मान लीजिए कोई वन डिजिट नंबर है, जैसे यूज़र ने हमें दे दिया वन या टू या थ्री, तो उसका रिवर्स तो सेम वही नंबर होगा, ठीक है। तो ये हमारा केस चेक है। अब यहाँ पे पर हमारा जो नंबर हम मान के चल रहे हैं वो ये मान के चल रहे हैं टू थ्री फोर एट। तो हमारा अब हम क्या करेंगे, हम हमें सेकंड लास्ट डिजिट चाहिए, हमारा एट का काम हो चुका है। तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि अगर हम इसे टेन से डिवाइड कर दें तो हमारा नंबर बन जाएगा ये, पर हम नंबर मानेंगे इंटीजर टाइप का। तो इंटीजर टाइप में क्या होता है, जो भी डेसिमल और उसके बाद के नंबर होते हैं वो सिंपली इग्नोर हो जाते हैं। तो हमारा नंबर हो जाएगा टू थ्री फोर, और ये एट हमने करा रखा था पहले से कहीं पे स्टोर, हमने एक वेरिएबल लिया है जिसमें हमने ये स्टोर करा रखा है। तो अब हम इस नंबर का टेन के साथ मॉड निकालेंगे तो हमें मिलेगा फोर। अब हमें नंबर जो बनाना है वो बनाना है एट्टी फोर। तो जो हमारा लास्ट में लास्ट इटरेशन में जो नंबर आया था हम उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, और जो हमारे पास अब नंबर आया है हम उसमें फोर ऐड कर देंगे। मैं ये फालतू चीज़ें इरेज कर देता हूँ एक सेकेंड। तो आप देख सकते हैं कि जो अब हमें मिल जाएगा वो मिल जाएगा एट्टी फोर। तो यानी कि अगर हमारा नंबर होता फोर्टी एट तो हमारा आंसर यहीं पर ख़त्म हो जाता, हमारा नंबर होता एट तो हमारा आंसर यहीं पर ख़त्म हो जाता। पर ये फोर डिजिट नंबर है तो इसमें चार चार इटरेशंस होंगी। तो अब जो हमारे पास नंबर स्टोर हो गया वो हो गया एट्टी फोर। पहले एट स्टोर था, अब वो ओवरराइट हो गया, वो हो गया एट्टी फोर। तो अब जो नंबर हमारे पास बचा है वो बचा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास नंबर था टू थ्री फोर। अब हम उसे वापस टेन से डिवाइड कर देंगे तो क्योंकि ये इंटीजर टाइप का है तो डेसिमल के बाद वाले नंबर फिर इग्नोर हो जाएगा। तो हमारे पास अब जो नंबर बचा है वो बचा है टू ट्वेंटी थ्री। तो अब हम इसका फिर से मॉड करेंगे टेन के साथ, तो हमें मिल जाएगा थ्री, क्योंकि लास्ट डिजिट है नंबर की थ्री। तो हम क्या करेंगे, पिछले जो भी हमारे पास नंबर था उसको हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे और जो अब हमें डिजिट मिली है हम उसमें वो ऐड कर देंगे। तो ये हो जाएगा eight hundred forty plus three, तो नंबर आ गया एट फोर थ्री। अगर नंबर होता थ्री फोर एट तो हमारा आंसर यहीं पर ख़त्म हो जाता। अब आप समझ गए हैं कि अगली इटरेशन में क्या होगा, हम इसे टेन से डिवाइड करेंगे, सॉरी इसको नहीं, हम इसको डिवाइड करेंगे। ट्वेंटी थ्री हमारा लास्ट नंबर था, हम इसे टेन से डिवाइड करेंगे तो बचेगा टू, और फिर हम इस नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करके इसमें टू ऐड कर देंगे। मैं आपको एक और नंबर का एग्जांपल लेके समझा देता हूँ। तो जैसे हम सिक्स वन एट, तो सबसे पहले हम मैंने बताया कि मॉड करिए टेन के साथ, तो हमें मिला एट। उसके बाद नंबर को कर दीजिए टेन से डिवाइड, ये हमारी इटरेशन वन है। तो जैसे ही आप इसको टेन से डिवाइड कर देंगे नंबर को, तो नंबर मिल जाएगा nine sixty one point eight और ये नंबर हो जाएगा नाइन सिक्सटी वन। अब वापस जब इस आप इसका टेन के साथ मॉड करेंगे तो हमें डिजिट मिल जाएगी वन। तो हमें करना क्या है, लास्ट टाइम हमें जो भी डिजिट मिली थी उसको हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें जो अब डिजिट मिली है वो उसमें वन ऐड कर देंगे, तो यानी कि ये बन गया एटी वन। अब हम नंबर को टेन से डिवाइड कर देंगे तो नंबर हमारे पास था नाइन सिक्सटी वन, तो अब हो जाएगा nine sixty one nine sixty ninety six point one. तो अब आप क्योंकि हमने ये इंटीजर माना हुआ है तो ये इग्नोर हो जाएगा, तो नंबर आया नाइन्टी सिक्स। अब इसका वापस हम टेन के साथ मॉड करेंगे तो ये हमें मिला सिक्स। तो लास्ट हमारे पास जो भी नंबर था सेव, यहाँ पे एट्टी वन सेव था, उसमें हम टेन मल्टीप्लाई करके जो हमें अब मिला है वो ऐड कर देंगे, तो ये हो गया एट हंड्रेड सिक्सटीन। तो ये थी हमारी फर्स्ट इटरेशन, ये थी सेकंड इटरेशन, ये थी थर्ड, और क्योंकि अब एक ही डिजिट रहती है तो हमारे पास एक इटरेशन और अभी बाकी है हमारी फोर्थ। तो उसमें क्या होगा, जैसे हमारा लास्ट टाइम नंबर था नाइन्टी सिक्स, तो हम नाइन्टी सिक्स को वापस टेन से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा नाइन पॉइंट सिक्स। तो क्योंकि ये इंटीजर है तो ये चीज़ इग्नोर हो जाएगी, तो <clears throat> number मिला हमें नाइन। तो लास्ट टाइम जो भी नंबर था हम उसे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे और अब जो डिजिट मिली है उसमें वो ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा eight one six zero plus nine, यानी कि एट वन सिक्स नाइन। तो आप देख सकते हैं जो हमारा ओरिजिनल नंबर था नाइन सिक्स वन एट उसका हो चुका है रिवर्स।
तो ये था, हमने प्रॉब्लम को हमने अब तक डिकोड कर लिया है कि सॉल्यूशन निकलेगा कैसे। अब जो है हम उसे C plus plus में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे वो हमें देखना है। तो जो भी नंबर था, सबसे पहले हम नंबर का मॉड कर रहे थे टेन से। उसके बाद हम क्या कर रहे थे, उसके बाद हम कर दे रहे थे नंबर को टेन से डिवाइड। और फिर रिवर्स निकालने के लिए हम क्या कर रहे थे, जो भी हमें इस स्टेप में जो भी हमें वैल्यू मिली थी हम उसको टेन से मल्टीप्लाई करके जो अगली डिजिट है वो ऐड कर दे रहे थे। तो मैं आपको प्रॉपर कोड लिख के दिखाता हूँ अब इसका। तो सबसे पहले हम कुछ वेरिएबल्स मान लेते हैं। एक तो हम मान लेते हैं डिजिट, कि हमें हर स्टेप में क्या डिजिट मिल रही है। उसके बाद हम एक मान लेते हैं रिवर्स, जो कि हमारा आउटपुट होगा। और एक हमने नंबर तो ऑलरेडी माना ही हुआ है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो यूज़र डालेगा। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हम नंबर को टेन टेन के साथ मॉड कर रहे हैं, तो हमें डिजिट मिल जा रही है। जैसे अगर नंबर है नाइन्टी सिक्स, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूँ नंबर एन ओ, तो नंबर है नाइन्टी सिक्स, अगर हम इसका टेन के साथ मॉड कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है सिक्स, यानी कि जो है हमें डिजिट मिल जा रही है। तो स्टेप हमारा स्टेप वन होगा हमारा कि नंबर जो है उसको टेन से मॉड करिए तो हमें जो मिल जाएगा वो है डिजिट। डिजिट को डी लिख देता हूँ, तो हमें मिल डिजिट ही लिख देता हूँ, तो हमें मिल जाएगी डिजिट। उसके बाद हम क्या कर रहे थे, डिजिट मिलते ही हम अपना रिवर्स निकाल रहे थे इस तरह से कि जो भी हमारा रिवर्स है उसमें टेन मल्टीप्लाई करके डिजिट जोड़ दीजिए। तो क्योंकि ये हमारा, हम यही एग्जांपल मान लेते हैं नाइन्टी सिक्स, तो क्योंकि हमारी डिजिट ये फर्स्ट है तो हम शुरुआत में रिवर्स को ज़ीरो मान लेंगे। और उसके बाद हम थर्ड स्टेप क्या कर रहे थे, हम कर दे रहे थे नंबर को टेन से डिवाइड, ताकि जो लास्ट डिजिट है जिसका हम काम कर चुके हैं वो हो जाए डिलीट। और यही चीज़ हम रिपीट कर रहे थे बार बार। तो ये हम डाल देंगे लूप में। और ये ख़त्म कब होगा, मान लीजिए नंबर है नाइन्टी सिक्स, तो सबसे पहले टेन से डिवाइड किया तो ये बन जाएगा नाइन, फिर टेन से डिवाइड किया तो ये बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन। तो इंटीजर है क्योंकि, तो ये हो जाएगा ज़ीरो। तो हम यहाँ लूप की कंडीशन हम यहाँ लगाएंगे while loop, और लूप की हम कंडीशन डाल देंगे while number is not equal to zero.
क्योंकि ये जैसे ही डिजिट्स खत्म हो जाएंगी तो एक स्टेप पे ये ज़ीरो आना ही आना है, तो तब तक ये रन करेगा जब तक नंबर ज़ीरो ना हो। ये काफ़ी वो हो गया है, थोड़ा सोफिस्टिकेटेड। मैं यहाँ पे साफ साफ लिख देता हूँ एक बार वाइल, फिर मैं आपको वो बताता हूँ कि मैं नोटबुक वाली क्या चीज़ कह रहा था कि पहले नोटबुक पर रन करा के देखें। तो while number is not equal to zero, ये आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि while number is greater than zero. फिर आ जाएंगे करली ब्रेसिस, जो कि वाइल का सिंटेक्स था। तो सबसे पहले हमें डिजिट निकालनी है, तो डिजिट आएगी नंबर मॉड टेन। उसके बाद जो रिवर्स है वो क्या होता है, वो होता है ये पैटर्न मैंने जो आपको दिखाया था वही है कि रिवर्स इंटू टेन, जो भी लास्ट स्टेप में हमें मिला था उसमें जो इस स्टेप में हमें डिजिट मिली है उसको ऐड कर दे। उम्मीद है आपको समझ आया हो, ये प्रोग्राम काफ़ी टफ है। और उसके बाद नंबर को है हमें टेन से डिवाइड करना था, तो number is equals to number divided by ten. और शुरू में हमने रेव जो है रिवर्स यानी कि उसकी वैल्यू हमने करी थी ज़ीरो इनिशियलाइज। तो अब मैं आपको एक यही प्रोग्राम यहाँ पर रन करके दिखाता हूँ एक एग्जांपल लेके, तो ध्यान से समझिएगा इसे। नंबर मान लेते हैं फाइव टू सेवन सिक्स। तो सबसे पहले ये है while number is not equal to zero, तो क्या ये नंबर ज़ीरो है? नहीं, तो ये कंडीशन रन हो जाएंगी नीचे वाली। तो सबसे पहले हमारी डिजिट निकलेगी, तो डिजिट हो जाएगी नंबर परसेंट टेन यानी कि नंबर मॉड टेन, तो वो हो जाएगी सिक्स। तो डिजिट में वैल्यू आ गई सिक्स की। अब रेव जो है हमारा, रेव क्या था, हमने रेव को ज़ीरो वैल्यू दे रखी थी, तो रेव हो जाएगा ज़ीरो इंटू टेन यानी कि ज़ीरो प्लस डिजिट, तो यानी कि सिक्स। और नंबर जो हमारा है वो हो जाएगा अब five twenty seven divide five twenty seven six divided by ten, यानी कि हो जाएगा फाइव ट्वेंटी सेवन। तो मैं नेक्स्ट इटरेशन आपको समझाता हूँ, उसके लिए मैं यहाँ पे हम फाइनल वैल्यू लिख देते हैं कि हो क्या गई। अब जो रेव है हमारा, दूसरा कलर लेता हूँ, जो हमारा रेव है वो है सिक्स और जो हमारा नंबर अब है वो है फाइव ट्वेंटी सेवन। अब मैं अगली इटरेशन दिखाता हूँ, उसके लिए ये सब मैं क्लियर कर देता हूँ।
तो ये नंबर भी हमारा हमारा बदल चुका है, नंबर अब हमारा हो चुका है फाइव ट्वेंटी सेवन। तो अब जो हमारी डिजिट आएगी टेन के साथ मॉड करने पे वो आ जाएगी सेवन। ठीक है, तो हमारी डिजिट हो गई सेवन। अब हमारा अगला लाइन है ये rev is equal to rev into ten plus digit. तो लास्ट स्टेप में हमारा रेव था सिक्स, तो हो जाएगा six into ten plus digit यानी कि सेवन, तो ये हो जाएगा सिक्सटी सेवन। और हमारा नंबर क्या हो जाएगा, नंबर हो जाएगा five five twenty seven divided by ten यानी कि फिफ्टी टू। तो अब जो हमारा नंबर है वो हो जाएगा फिफ्टी टू और रेव जो हो जाएगा हमारा हो जाएगा सिक्सटी सेवन। अब अगली इटरेशन में आपको करके दिखाता हूँ। नंबर हमारा हो चुका है फिफ्टी टू। ये वीडियो भी थोड़ी लेंदी हो जाएगी। तो अब हमारे पास डिजिट जो आएगी वो आएगी two, fifty fifty two mod ten करेंगे तो डिजिट आएगी टू। तो इसका जो रिवर्स आएगा वो आएगा sixty seven into ten plus two, तो हो जाएगा सिक्स सेवेंटी टू। मैं ओरिजिनल नंबर ना भूल जाऊँ तो यहाँ पे लिख देता हूँ फाइव टू सिक्स सेवन था, फाइव टू सेवन सिक्स था। तो अब जो नंबर हमारे पास बचेगा वो बचेगा fifty two divided by ten यानी कि फाइव पॉइंट टू, तो जो कि हो जाएगा फाइव। तो अब जो हमारे पास रेव आया है वो आया है सिक्स सेवेंटी टू और जो नंबर है वो हो चुका है फाइव। मैं एक बार फिर इसे क्लियर करता हूँ और नंबर हमारा बचा है बस अब फाइव। तो मैंने आपको बताया था कि जब हमारा जो पहला इनपुट होता है वो टेन से छोटा हो जाए यानी कि मॉड के सेकंड नंबर से छोटा हो जाए तो एज it is वो हमारा मॉड का आउटपुट आ जाता है। तो फाइव परसेंट टेन आ जाएगा सीधा सीधा फाइव। तो यहाँ पे जो डिजिट आएगी वो आएगी फाइव और जो रेव आएगा वो आएगा six seventy two into ten plus five, तो हो जाएगा सिक्स सेवन टू फाइव। और नंबर हमारा हो चुका है अब फाइव डिवाइडेड बाई टेन यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो क्योंकि ये इंटीजर है तो ये हो गया ज़ीरो। तो अब जब कंडीशन चेक होगी, हर इटरेशन के बाद कंडीशन चेक होगी, वो मैं आपको बताना भूल गया यहाँ पे। खैर वो सब आपको वैसे भी समझ आ जाना चाहिए क्योंकि while loop हम पढ़ चुके हैं। तो जैसे ये नंबर ज़ीरो हुआ तो ये इस लूप से बाहर आ जाएगा और जो हमारा फाइनल रेव आया वो आया ये सिक्स सेवन टू फाइव, जो कि हमारे ओरिजिनल नंबर का रिवर्स था। तो उम्मीद है आपको समझ आया हो। चलिए अब हम इसे कंपाइलर पे बना लें।
तो हमें वेरिएबल्स क्या क्या चाहिए, हमें चाहिए नंबर, हमें चाहिए रेव जिसको हमें ज़ीरो इनिशियलाइज करना है, और हमें चाहिए हमें चाहिए डिजिट, और हमें जो चाहिए होगा हम ऊपर आके वापस इनिशियलाइज कर लेंगे। तो सबसे पहले हमें नंबर लेना है यूज़र से, तो हम सी आउट भी करवा देते हैं कि एंटर अ नंबर, और while number is not equal to zero. तो सबसे पहले हमारी लाइन थी कि हमें डिजिट निकालनी है, वो होती है नंबर मॉड टेन। उसके बाद रेव निकालना है हमें रिवर्स यानी कि, तो वो था rev is equal to rev into ten plus digit, और एंड में हम नंबर को टेन से डिवाइड कर दे रहे थे, number is equal to number divided by ten. तो यहाँ पे मैं सी आउट करा दूँ रेव the reverse number भी सी आउट करवा देते हैं, रिवर्स ऑफ नंबर कि इस नंबर का reverse is rev, return zero. तो आप देख सकते हैं कि जो टाइपिंग का था कोड करने का, वो बस ये तीन चार लाइनें थी, पर ये लॉजिक बनाने में हमें कितनी देर लगी। चलिए इसे सेव करवा देते हैं रेव नाम से। तो नंबर मैं डालता हूँ वन टू थ्री फोर। एक चीज़ तो हम एक चीज़ मैंने ध्यान नहीं दी कि नंबर जो है वो टेन से डिवाइड हो रहा है और एंड में हो जाता है ज़ीरो। तो नंबर जो है वो ज़ीरो हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है, पर हमारा जो रिवर्स है वो सही वर्क कर रहा है। वन टू थ्री फोर का रिवर्स दिखा रहा है four two three one four three two one, जो कि बिल्कुल ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, हम एक टेम्प वेरिएबल ले लेते हैं और उसमें हम नंबर स्टोर करा लेंगे, क्योंकि नंबर आगे जाके ज़ीरो हो जा रहा है। तो इससे आ जाएगी टेम्प में नंबर की वैल्यू, और यहाँ पे हम सी आउट करा देंगे टेम्प। ये छोटी छोटी चीज़ें आपको टैकल करनी आनी चाहिए, जैसे कि नंबर ज़ीरो आ रहा था तो मैंने टेम्प में नंबर स्टोर करवा दिया। अब एक बार वापस रन करवाते हैं, जैसे अब मैं लूँ वन फोर एट, तो reverse of one four eight is eight four one. तो अब मैं आपको बताता हूँ कि फॉर लूप और while loop में फ़र्क क्या होता है। अब जैसे कि ये नंबर हो सिंगल डिजिट, जैसे कि नाइन, तो नाइन का रिवर्स जो आएगा वो आ जाएगा नाइन।
और मैं एक चीज़ यहाँ पे और कर देता हूँ, स्टेप्स, कि ये लूप रन कितनी बार हो रहा है। तो यहाँ पे स्टेप्स को हम वैल्यू दे देते हैं ज़ीरो। तो अब मैं वन डिजिट का नंबर डालूँ, जैसे कि वन वन छोड़ो टू डाल देता हूँ, और स्टेप्स भी हम सी आउट करवा देते हैं। तो ये दिखा रहा है steps is equal to one, यानी कि ये लूप खाली एक ही बार चला है। अगर ये दो बार चला होता तो स्टेप्स की वैल्यू टू हो जाती। और यहाँ पे एक एंड लाइन और लगा देते हैं। अब मैं कोई टू डिजिट नंबर डालूँ, जैसे कि ट्वेंटी थ्री, तो ये दो बार रन हुआ है, पहले थ्री आया उसके बाद टू आया, तो ये स्टेप्स है टू। और अगर मैं कोई फाइव डिजिट नंबर डालूँ, जैसे कि one two three four five, तो ये पाँच बार रन हुआ है। तो फॉर लूप और while loop में यही फ़र्क है कि फॉर लूप में हमें पता रहता है कितनी बार रन होगा, पर while loop में जैसे कि ये प्रोग्राम है तो हमें नहीं पता कि ये कितनी बार रन होगा, क्योंकि वो डिपेंड करता है इस नंबर पे, और ये नंबर हमें दे रहे हैं यूज़र, तो इसलिए हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते ये कितनी बार रन होगा। वो डिपेंड करेगा कि यूज़र कितना बड़ा नंबर डाल रहा है। अगर यूज़र कोई डाले सिक्स डिजिट का नंबर तो ये छः बार रन हो रहा है, ये वाइल। तो फॉर लूप में हम पहले से कैलकुलेट कर सकते हैं कितनी बार रन होगा, while loop में हम नहीं कर सकते। तो यही डिफरेंस होता है फॉर लूप में और while loop में। तो हमारा पहला प्रोग्राम इतना ही था, उम्मीद है आपको समझ आया होगा। और ये काफ़ी टफ टफ प्रोग्राम है, तो आप इसे खुद बना के देखें ज़रूर। तो उम्मीद है आपको रिवर्स निकालने का प्रोग्राम अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया तो दोबारा उस वीडियो को देख लें। इस प्रोग्राम को आप खुद से बनाने की ट्राई करें, क्योंकि इसमें कोई नया लॉजिक नहीं है। इस तरह का एक प्रोग्राम मैं पहले भी करवा चुका हूँ। तो इस प्रोग्राम में हमें करना क्या है, हमें सम निकालना है, सम ऑफ the digits. तो बेसिक चीज़ें हमारी इस प्रोग्राम में भी सेम रहेगी कि हम यूज़र से एक नंबर लेंगे और जो भी यूज़र ने नंबर डाला, जैसे नाइन वन फाइव डाला यूज़र ने, तो हमें इन इनका सम निकालना है, तो यानी कि फिफ्टीन। अगर यूज़र ने डाला टू थ्री फोर फाइव तो हमें इन चारों का सम निकालना है, यानी कि nine ten eleven twelve thirteen fourteen. तो जो बेसिक हमारा लॉजिक था रिवर्स निकालने का, उसमें एक हमारा स्टेप था जिसमें हम डिजिट कैलकुलेट कर रहे थे। तो अब इसमें भी हमें ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, हमें वही चीज़ें करनी है इसमें भी। तो डिजिट निकालने के लिए हम सबसे पहले जो भी नंबर है उसका टेन के साथ मॉड कर लेंगे, तो इससे जो है हमारे पास डिजिट आ जाएगी। और हमें सम निकालना है तो हम सम कर देंगे, sum is equals to sum plus digit. ये दोनों लॉजिक मैं पहले बता चुका हूँ, सम निकालने का और डिजिट निकालने का। तो जैसे ही हमारी डिजिट निकल जाएगी हम नंबर को वापस टेन से डिवाइड कर देंगे, number is equals to number by ten. अब मैं आपको इसका एक एग्जांपल लेके दिखा देता हूँ। तो जैसे हम नंबर ले लेते हैं एट फोर वन टू, तो यूज़र थ्री डिजिट का भी नंबर डाल सकता है, फोर का भी, फाइव का भी, सिक्स का भी। तो इसलिए हमें पता नहीं है कि लूप कितनी बार चलना है, तो हम यूज़ करेंगे while loop. हम यहाँ फॉर लूप का यूज़ नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हमें डिजिट निकालनी है, तो डिजिट आ जाएगी नंबर मॉड टेन, यानी कि डिजिट आ गई टू। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम सम कर देंगे और सम को हम इनिशियली वैल्यू दे देंगे zero, sum is equals to zero. ऐसी आने की सम समझ जाना। तो सम आ जाएगा सम प्लस टू। तो सम तो पहले से ज़ीरो था, अब उसमें टू वैल्यू ऐड हो गई तो सम हो जाएगा टू। और अब जो हमारा नंबर है वो हो जाएगा एट हंड्रेड फोर्टी वन। मैं यहाँ ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन नहीं कर रहा क्योंकि मैं अभी पिछले एग्जाम्पल में ही कर चुका हूँ। तो यह हो गई हमारी फर्स्ट इटरेशन, ये हो गई हमारी फर्स्ट इटरेशन। अब सेकंड इटरेशन में क्या होगा, नंबर क्योंकि एट फोर्टी वन बन चुका है तो हमारी जो डिजिट आएगी वो आएगी, हमारी डिजिट आ जाएगी वन और सम हमारा हो जाएगा, सम का लॉजिक था सम प्लस डिजिट, तो सम हमारा टू है और डिजिट हमारी वन है, तो सम हो जाएगा थ्री और नंबर हमारा हो जाएगा एट्टी फोर। ये हो गई सेकंड इटरेशन। ऐसे ही थर्ड इटरेशन में क्या होगा, डिजिट हमारे पास आ जाएगी फोर और सम हमारे पास आ जाएगा थ्री प्लस फोर यानी कि सेवन और नंबर हमारा हो जाएगा एट। और फोर्थ इटरेशन में डिजिट हमारे पास आ जाएगी एट और नंबर हमारे पास हो जाएगा seven plus eight, sum sorry sum हो जाएगा सेवन प्लस एट और नंबर हो जाएगा ज़ीरो। तो जैसे ही ज़ीरो हुआ हम कंडीशन लगा देंगे कि जैसे ही ज़ीरो हो रहा है तो आप while loop से बाहर आ जाएं। तो ये समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब इसे कंपाइल करें। तो कमेंट में मैं डाल देता हूँ सम ऑफ the digits. मैं काम करता हूँ क्योंकि ज़्यादातर प्रोग्राम सेम है तो मैं इसे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। आप ऐसा ना करें, यहाँ टाइम बचाने के लिए मैं ऐसा करता हूँ। तो हमारे पास यहाँ रेव नहीं चाहिए, हमें रिवर्स नहीं चाहिए, हमें चाहिए सम।
और टेम्प भी हम ले लेते हैं और स्टेप्स भी चलो हम ले ही लेते हैं। तो यूज़र से हमने यहाँ नंबर ले लिया, यहाँ हमने कंडीशन लगा दी कि जब तक नंबर ज़ीरो नहीं हो रहा तब तक ये while loop चलाओ। ये डिजिट आई। अब हमें जो मेन चीज़ बदलनी है वो यही है बस, sum is equals to sum plus digit. और फिर हम नंबर को कर रहे हैं टेन से डिवाइड और स्टेप्स को हम कर रहे हैं प्लस प्लस, ताकि जितने स्टेप्स हो जाए हमें पता लग जाए। अब यहाँ पे हमें एक बस एक छोटा सा चेंज और करना है, the sum of लिखना है हमें, the sum of temp is, और यहाँ पे भी हमें सम सी आउट करवाना है। तो चलिए इसे रन करा के देखते हैं। सम नाम दे दिया इसे, एंटर नंबर, तो हम नंबर दे देते हैं वन टू थ्री। तो तीन स्टेप्स में हुआ ये, क्योंकि चौथे स्टेप में डिजिट हो जाएगी ज़ीरो, तो लूप के बाहर आ जाएगा। मैं एक काम और करता हूँ यहाँ पे, आप ये स्टेप्स वाली चीज़ तो समझ गए होंगे, तो मैं इसे हटा देता हूँ। और हम हर while loop में, मतलब हर इटरेशन में डिजिट सी आउट करवा देते हैं, ताकि आप समझ जाएं कि जैसे मैंने आपको यहाँ पे समझाया है कंपाइलर भी उसी तरह से काम कर रहा है। और एक न्यू लाइन प्रिंट करा देते हैं। तो अब हम नंबर ले लेते हैं कोई बड़ा, तो ये हो गया हमारा सिक्स डिजिट का नंबर। तो देखिए पहले सिक्स आई डिजिट, फिर फाइव आई, फिर फोर आई, फिर थ्री आई, फिर टू आई, फिर वन आई, और सम आ गया ट्वेंटी वन। तो ऐसी जगहों पे जहाँ पे हमें पता नहीं कितनी बार रन करेगा लूप हमारा, तो हम while loop use करते हैं, और जहाँ पे हमें पता रहता है कि इतनी बार ही रन करना है वहाँ हम फॉर लूप यूज़ करते हैं। तो उम्मीद है आपको कि while loop अच्छे से समझ आ गया होगा। अब ये काफ़ी अच्छे लेवल के प्रोग्राम थे दोनों, ऐसे ही प्रोग्राम बहुत सारे हैं, तो आप उन्हें खुद से ट्राई करें। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, क्योंकि आज की वीडियो में बहुत मेहनत लगी है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अभी ऐसी वीडियोस मैं बहुत सारे डालने वाला हूँ। Thank you.